Hello everyone, welcome to this channel. तो यहाँ पे आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ NTA Abhyas जो आपका ऐप है उसमें से जो फुल सिलेबस के मॉक टेस्ट हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले भी हम ढेर सारे सवाल जो हैं डिस्कस कर चुके हैं, बहुत सारे सवाल डिस्कस कर चुके हैं एनटीए के। यदि आप अभी तक चेकआउट नहीं कर पाए उनको तो हमारे चैनल पर NKC sir underscore IITD पर आप जाइए, प्लेलिस्ट सेक्शन पर, प्लेलिस्ट सेक्शन पर आप जाएंगे तो वहां पे आपको मिलेगा NTA Abhyas नाम की प्लेलिस्ट मिलने वाली है, NTA Abhyas, ठीक है। तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं, उसमें ढेर सारे इंपॉर्टेंट सवाल हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे JEE MAIN के लिए, JEE MAIN के लिए, ठीक है। तो आप जरूर प्रैक्टिस कीजिए उन सारे सवालों की। और अब हम दोबारा से अपना फेज टू जो है इसका स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। सवाल में आपको दिया है, a uniform rod of length L of mass m is pivoted at the center. Center से इसको पिवट कर दिया जाता है, तो सेंटर रॉड का है यहां पर, तो यहां से इसको पिवट कर दिया जाता है, यहां से इसको पिवट कर दिया। Its two ends are attached to two springs of equal constant, equal spring constant K, यानी कि ये जो स्प्रिंग है और ये जो स्प्रिंग है दोनों के जो स्प्रिंग कांस्टेंट बराबर हैं। The rod is gently pushed through a small angle theta in one direction and released. The frequency of oscillation is, the frequency of oscillation यानी कि F हमें बताना है कितना होगा। तो जब भी आपके पास टाइम पीरियड या फ्रीक्वेंसी निकालने के क्वेश्चन आते हैं तो आपको करना क्या है कि ये जो सिस्टम है इसका इक्विलिब्रियम पोजीशन फाइंड करना है। तो आप देख सकते हैं clearly the given position is the equilibrium position, और फिर इस इक्विलिब्रियम पोजीशन से इसको डिस्टर्ब करना होता है। अब इसको डिस्टर्ब ऐसे करना है कि जिससे ये ऑसिलेटरी टाइप का मोशन कर सके पॉसिबली। तो हम जानते हैं कि यदि इसको रॉड को थोड़ा सा टिल्ट किया जाएगा, थोड़ा सा रोटेट किया जाएगा इसको पिवट पॉइंट के अबाउट, तो ये इस तरीके से एक पेंडुलम टाइप का जो मोशन है ये परफॉर्म करने वाली है। तो हम वही करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो रॉड है, इस रॉड को हमने थोड़ा सा डिस्प्लेस किया है, ठीक है, इसको डिस्प्लेस किया है और इसको लेफ्ट की तरफ यानी एंटी क्लॉकवाइज सेंस में थोड़ा सा हम डिस्प्लेस कर देते हैं। डिस्प्लेस कर दिया साहब इसको थोड़ा सा by an angle theta, theta angle से इसको हमने डिस्प्लेस कर दिया है। तो मैं कह सकता हूं कि जो एक्स्ट्रा लेंथ, एक्स्ट्रा लेंथ जिससे स्प्रिंग कंप्रेस हुई है, जिस एक्स्ट्रा लेंथ से स्प्रिंग कंप्रेस हुई है उसको लिखा जा सकता है एल बाई टू थीटा के बराबर, एल बाई टू थीटा के बराबर, because theta तो काफी ज्यादा स्मॉल है तो ये एक स्ट्रेट लाइन ही होने वाला है। ये जो इसका पाथ है ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन ही होगा, ये वाला पार्ट स्ट्रेट लाइन ही होगा।
तो बस यहाँ पे मुझे पता है कि इस ऑब्जेक्ट का जो मोशन है वो ऑसिलेटरी टाइप का एसएचएम है, तो मैं नेट टॉर्क यहाँ पे लिखूंगा कि कितना प्रोड्यूस हो रहा है। तो नेट टॉर्क लिखने के लिए मैं लिखूंगा कि ये दोनों स्प्रिंग जो हैं उनमें फोर्स जनरेट हुआ है K into L by two theta और मल्टीप्लाई कर दिया मैंने टू से, तो ये तो आ गया हमारे पास टोटल फोर्स। और क्योंकि ये सेंटर के अबाउट ऑसिलेशन हो रहा है तो ये perpendicular distance, force into perpendicular distance, इसको हमने इस तरीके से कंप्रेस किया है तो एक धक्का यहाँ पे लग रहा होगा, एक धक्का यहाँ पे लग रहा होगा इस तरीके से F और F के बराबर, तो force into perpendicular distance which is L by two cos theta यहाँ पे हमें लिखना होगा। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए L by two cos theta से, तो ये नेट टॉर्क हमारे पास आ चुका है। तो टॉर्क को लिखा जा सकता है I alpha, I is M L square by twelve into alpha is equal to, यहाँ आ जाएगा आपके पास के, दो से चला गया दो, एल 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 स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा थीटा, because theta बहुत छोटा है, कॉस थीटा को वन लिख दिया, तो K L square by theta और नीचे आ जाएगा टू, आपको मिल जाता है। दो से चला गया छह बार और आपको मिल जाता है यहाँ से एल स्क्वायर से एल स्क्वायर गया तो अल्फा की वैल्यू मिल जाती है K theta divided by M alpha, M alpha नहीं, अल्फा की value K theta six K theta divided by M आपको मिल जाती है। तो थीटा के साथ जो लिखा हुआ है वो क्या है, ओमेगा स्क्वायर के बराबर है, तो ओमेगा आपको मिल जाता है under root of six K by M, और ओमेगा अपॉन टू पाई होता है फ्रीक्वेंसी के बराबर, तो आपको फ्रीक्वेंसी मिल जाती है F is equal to one upon two pi under root of six K by M, one upon two pi under root six K by M, इसका आपको फ्रीक्वेंसी मिल जाता है ऑसिलेशन का।
Hello my dear students, I am Neeraj Kumar Chaudhary और Physics टीचर। बच्चों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट के बारे में मुझे आपको बताना है। अनअकैडमी Super 20 ये एक इवेंट है जिसमें जो कि नवंबर 30 से दिसंबर 12 तक चलेगी। इसमें दो टेस्ट होंगे, उनके बेसिस पे जो टॉप 500 रैंकर्स होंगे उनको इन पर्सन 2 डेज का बूट कैंप प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है बच्चों, इसमें क्या होगा, बूट कैंप में पर्सनलाइज स्कोर बोर्ड होगा, एनालिसिस सेशन होंगे बाय टॉप एजुकेटर्स, और आपको इसमें 100% स्कॉलरशिप जीतने तक का मौका मिलेगा। ठीक है बच्चों, अब जितने भी एक्सपेंसेस हैं वो सब अनअकैडमी के द्वारा बियर किए जाएंगे इस दो दिन के बूट कैंप में। ठीक है ना, इसमें गाइडेंस होगा, स्टडी प्लान होगा, ट्रिक्स होंगी टॉप एजुकेटर्स के द्वारा जिन्होंने टॉप रैंकर्स को पढ़ाया, जो भी अनअकैडमी से रैंक्स आई हैं। ठीक है बच्चों, और एक बात और बतानी है, ऑल स्टार क्रैश कोर्स 3.0 ये नया बैच स्टार्ट किया गया है 11th class के स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें 4 महीने में पूरा सिलेबस कराया जाएगा, ताकि आप 12th class में उन बच्चों के साथ आ जाओ जो बहुत पहले से रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं, ताकि आप में और उनमें कोई अंतर ना रहे। ठीक है ना, तो ये बैच 1 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, 4 महीने पूरा सिलेबस।
और ये उन बच्चों के लिए है जो JEE 2023 में देंगे, यानी कि 11th class के स्टूडेंट्स के लिए। ठीक है बच्चों, तो जल्दी से जल्दी इसके लिए एनरोल कर लीजिए। Thank you.
इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल आपको दिया है, a particle of mass m is driven by a machine that delivers a constant power k watts. If the particle starts from rest, then the force on the particle at the time t is equal to. तो आपसे पूछा गया है कि फोर्स कितना लगेगा, आपसे पूछा गया है कि फोर्स कितना उसके ऊपर लगेगा एट टाइम t, यानी कि as a function of time आपसे पूछा गया है, फोर्स और टाइम के बीच में रिलेशन पूछा गया है। तो भाई मैं जानता हूं कि पावर जो है इंस्टेंटेनियस पावर, किसी भी एक इंस्टेंट पे यदि मैं पावर की बात करूं, at t is equal to t यदि मैं पावर की बात करूं, तो फोर्स इनटू वेलोसिटी एक ही स्ट्रेट लाइन में जा रहे हैं, तो एफ वी लिखा जा सकता है पावर को, और पावर किसके बराबर दिया है, के के बराबर दिया हुआ है। तो यहाँ पे फोर्स भी टाइम के साथ रिलेटेड है, वेलोसिटी भी टाइम के साथ रिलेटेड है, बट ये क्वांटिटी कांस्टेंट है। तो पहले हमारा फोकस होगा कि मैं वेलोसिटी निकाल दूं टाइम के साथ। तो फोर्स को मैं लिख सकता हूं मास इनटू एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन को लिखूंगा मैं dv by dt, और यहाँ आ जाएगा आपके पास फिर से v is equal to k, is equal to k आपको मिल जाता है। तो यहां से आप लिखेंगे v dv is equal to k by m, और यहां आ जाएगा आपके पास dt। इंटीग्रेट करेंगे दोनों तरफ, t बराबर जीरो पर वेलोसिटी जीरो थी, स्टार्ट करता है रेस्ट से, क्वेश्चन में दिया है, और t is equal to t instant पे मान लेता हूं वेलोसिटी हो जाती है v। तो आपको यहां से रिजल्ट मिलने वाला है that v square by two is equal to k t by m। तो वेलोसिटी आपको मिल जाएगी k t by m two का अंडर रूट, ये वेलोसिटी आपको मिल जाती है। अब वेलोसिटी आपको मिल गई टाइम के साथ, तो आप फोर्स निकाल सकते हैं यहाँ से। तो आप इस ये जो वैल्यू है इसे आप रख दीजिए यहाँ पे, और आपको यहाँ से रिलेशन मिल जाएगा F is equal to, force ही तो निकालना है, K divided by V velocity, और वेलोसिटी कितनी आ चुकी है under root of two, under root of two, under root of K, under root of T, और ऊपर आ जाएगा अंडर रूट ऑफ एम। तो यहाँ अंडर रूट के से अंडर रूट के टाइम से चला जाएगा, तो आपको मिल जाएगा under root of M K divided by two T. M K by two T आपको फोर्स की वैल्यू मिल जाती है, F K, F is equal to under root of M K by two T. ठीक बात। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। A block of mass m is resting on smooth horizontal surface. एक m मास का ब्लॉक है, हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रेस्ट करता है। One end of uniform rope of mass m by three is fixed to the block. तो एक मासलेस रोप नहीं है, यहाँ पे मास वाली रोप है जिसका मास है m by three, उसका एक एंड ब्लॉक से अटैच कर दिया जाता है, which is pulled in the horizontal direction by applying a force F on the other end. तो बताना है the tension in the middle of the rope is equal to, तो टेंशन बताना है middle point of the rope में कितना होगा।
तो कुछ यहाँ पे सिचुएशन ऐसी है कि यहाँ पे हमारे पास एक ब्लॉक है, हमारे पास एक ब्लॉक है जिसका मास है m और उससे कनेक्ट की जाती है एक रस्सी, और इस रस्सी का जो मास है वो m by three है। फोर्स लगाया जाता है F के बराबर, क्योंकि पूरा सिस्टम एक स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रखा हुआ है, कोई भी फ्रिक्शन जमीन और ब्लॉक के बीच में नहीं है। तो हम ये समझ गए कि ये जो पूरा सिस्टम है आगे की तरफ ट्रांसलेट करेगा और उसके पास कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन होगा। तो इसका और इसका सेम एक्सेलरेशन होने वाला है। तो मैं यहाँ पे इस पूरे सिस्टम के लिए, इसको पूरा सिस्टम मानते हुए मैं न्यूटन सेकंड लॉ का इस्तेमाल कर सकता हूं कि फोर्स लगा है पूरे सिस्टम पर F बराबर टोटल मास है सिस्टम का four M by three into acceleration आ गया a, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू मिल जाती है three F divided by four M के बराबर। So three F by four M हमें एक्सेलरेशन पूरे सिस्टम का मिल जाता है। अब बात करनी है हमें मिडिल पॉइंट की। ये जो हमारे पास रस्सी है इसका मिड पॉइंट खोजिए तो इसका मिड पॉइंट हमें मिलेगा यहाँ पर, this is the mid point. अब इस मिड पॉइंट का फ्री बॉडी डायग्राम यदि मैं बनाता हूं, मिड पॉइंट का फ्री बॉडी डायग्राम का मतलब है कि इस रस्सी को यहां से आप ऐसे एक चीरा लगाइए और इस वाले पार्ट का फ्री बॉडी डायग्राम बनाइए। तो ये वाला जो पार्ट है इसका मास हो जाएगा m by six और फोर्स लग रहा है यहाँ पे F और यहाँ पे एक टेंशन है T के बराबर, और ये वाला जो पार्ट है ये भी एक्सेलरेशन A से मूव कर रहा है जिसकी वैल्यू है three F upon four M के बराबर। तो यहाँ पे न्यूटन सेकंड लॉ इस्तेमाल करूंगा तो आपको मिलेगा F minus T is equals to M by six into acceleration. Acceleration कितना है three F by four M, three F divided by four M. तो तीन से चला गया ये दो बार, m से चला गया m बार, आपको मिल गया यहाँ से f डिवाइडेड बाय एट। तो यहाँ से F minus T is equals to F by eight मिल जाता है, तो टेंशन मिल जाता है आपको F minus F by eight, answer आ गया आपको सेवन एफ बाई एट। तो सेवन एफ बाई एट के बराबर जो है टेंशन आपको यहाँ पे मिल जाती है। ठीक है, यही हमारा आंसर है, seven F by eight will be the total tension in the middle point of the rope. Okay, next question यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। सवाल कहता है आपसे, solenoid has a 2000 turns wound over a length of 0.3 meter. The area of its cross section is 1.2 into 10 to the power minus 3 meter square. Around its central section, a coil of 300 turns is wound. If an initial current of 2 ampere in the solenoid is reversed in 0.25 second, then the EMF induced in the coil is equal to. तो यहाँ पे इस कहानी के दो नायक हैं, एक का नाम है सोलेनॉइड और दूसरे का नाम है कॉइल। तो एक बार देख लेते हैं कि कैसे कहानी में फिट होते हैं। तो हमारे सामने एक सोलेनॉइड दिखाई गई है और सोलेनॉइड के स्पेसिफिकेशंस दिए हुए हैं कि सोलेनॉइड का में जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं, सोलेनॉइड में जो टर्न्स हैं वो किसके बराबर हैं, 2000 के।
सोलेनॉइड की जो लेंथ है वो किसके बराबर दी हुई है? सोलेनॉइड की लेंथ है 0.3 मीटर और सोलेनॉइड का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, ये वाला जो पार्ट का एरिया है, वो आपको दिया हुआ है 1.2, 1.2 into ten to the power minus three metre square. ये भी मीटर में है, नंबर ऑफ टर्न्स की कोई यूनिट होती नहीं है। अब इसके सेंट्रल पार्ट के अराउंड हम बात कर रहे हैं। ये इसका जो सेंट्रल पार्ट है, यहाँ पे एक कॉइल बांध दिया जाता है, इस तरीके से कॉइल यहाँ पे बांध दिया जाता है लाइक this. ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे हम बांध देते हैं कॉइल इस तरीके से। ऑफ कोर्स एक दूसरे से ही इंसुलेटेड है ना, एक दूसरे से इंसुलेटेड है कॉइल, ठीक है, इस तरीके से कॉइल बांध दिया जाता है लाइक। अब इन कॉइल्स की जो संख्या है वो है हमारे पास तीन सौ, तीन सौ, तीन हजार, तीन सौ, N is equal to three hundred हमें यहाँ पे टर्न्स दिए हुए। करंट जो दो एम्पियर के बराबर है सोलेनॉइड में, उसे रिवर्स कर दिया जाता है वन बाय फोर सेकेंड में। वन बाय फोर सेकेंड में करंट को रिवर्स कर दिया जाता है। देखिए करंट को रिवर्स करने का मतलब क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को पलट देना, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को पलट देना। तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को पलट दिया गया है, उसकी वजह से पूछ रहे हैं कि इस वाले कॉइल में कितना ईएमएफ डेवलप होगा। देखिए यहाँ पे हम यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड चेंज कर रहे हैं, करंट चेंज कर रहे हैं सोलेनॉइड के अंदर, लेकिन ईएमएफ डेवलप हो रहा है इस कॉइल के अंदर। इसका मतलब ये म्यूचुअल इंडक्शन का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कि EMF induced in the coil is equal to change in total flux divided by delta T। बिल्कुल फंडामेंटल तरीके से यहाँ पे मैं इसको सॉल्व करूंगा। तो करंट जब एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, मान लीजिए करंट जब इस सेंस में है, तो मैग्नेटिक फील्ड किस तरफ रहा होगा, इस तरफ रहा होगा। और करंट की डायरेक्शन जब पलट दी जाती है तो मैग्नेटिक फील्ड हो गया होगा इस तरफ। तो फ्लक्स जो है एक बार पॉजिटिव है, एक बार नेगेटिव है। तो एक बार के लिए मैं फ्लक्स लिखूंगा एन बी इंटू ए और दूसरी बार के लिए फ्लक्स लिखूंगा एन बी ए। तो फ्लक्स में जो चेंज हमें मिल रहा है वो टू एन बी ए के बराबर है और टाइम हमें दिया हुआ है वन बाय फोर सेकेंड के बराबर। तो भाई यहाँ पे आपको मिल जाता है two times number of turns कितने हैं, थ्री हंड्रेड के बराबर हैं, into area one point two into ten to the power minus three into magnetic field. Magnetic field किसका, सोलेनॉइड की वजह से। सोलेनॉइड की वजह से मैग्नेटिक फील्ड लिखूंगा mu naught N I, mu naught N I लिखूंगा तो four pi into ten to the power minus seven, ये म्यू नॉट की वैल्यू है। अब number of turns per unit length की बात करें तो कितना आ जाएगा, two thousand by zero point three, कितना आ जाएगा two thousand divided by zero point three into current, current हमारे पास है दो एम्पियर के बराबर। ये आ गया मैग्नेटिक फील्ड और डिवाइड कर देंगे इसको टाइम टेकन से which is one by four second. अब इस पूरे एक्सप्रेशन को सॉल्व आप कर लेंगे तो आपको आंसर पता चल जाएगा कितना आएगा। इसका आंसर आना चाहिए four point eight into ten to the power minus two volt या 48 मिली वोल्ट के बराबर आपको आंसर यहाँ पे मिलना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके सवाल को सॉल्व किया जा सकता है। आसान सवाल था, थोड़ा सा डिफरेंट था। ठीक है, अब चलते हैं आगे। A sphere and a cube of same material and same total surface area are placed in same evacuated space turn by turn after they are heated to the same temperature. Find the ratio of their initial rates of cooling in the enclosure. तो यहाँ पे हमारे पास एक स्फीयर है और हमारे पास एक क्यूब है। एक इन दोनों को टर्न बाय टर्न, यानी कि पहले इसको एक, एक, एक पर्टिकुलर इंक्लोजर में रखा जाता है और हीट किया जाता है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर तक। सिमिलरली उसके बाद इसको भी उस पर्टिकुलर टेम्परेचर पर हीट किया जाता है उस सेम इंक्लोजर में। तो आपसे पूछा गया है कि जो इनिशियल रेट ऑफ कूलिंग है, देखिए रेट ऑफ कूलिंग का मतलब हमेशा होता है कि टेम्परेचर के गिरने का रेट, because हम इंसान जो हैं टेम्परेचर का गिरना कहते हैं कि वो कूल डाउन हो रहा है, और टेम्परेचर बढ़ने का मतलब है कि वो हीट अप हो रहा है। तो टेम्परेचर के जो गिरने का रेट है उसे कहा जाता है रेट ऑफ कूलिंग, ठीक है, इसे कहा जाता है क्या, rate of cooling, rate of cooling. तो आप देखिए बेटा, ये हमारे पास एक स्फीयर है, स्फीयर का जो सरफेस एरिया है क्वेश्चन में दिया है कि 4 पाई कैपिटल आर स्क्वायर, यदि मैं मान लेता हूं कि इसका रेडियस आर के बराबर है और इसका साइड लेंथ में मान लेता हूं यदि ए के बराबर है, तो इसका एरिया ऑफ सरफेस कितना हो जाएगा। देखिए इसका सरफेस किससे बना हुआ है, 6 स्क्वायर फेस से मिलकर बना हुआ है। एक फेस है यहां, एक है नीचे, एक है ये, एक इसके सामने, एक है ये, एक उसके सामने। तो छह फेसेस का जो टोटल सरफेस एरिया होगा that will be equal to six A square. ये रिलेशन हमें क्वेश्चन में दिया है, दो से दो, दो से गए तीन बार। सो, आपको यहां से मिल जाता है that A square is equal to two pi R square divided by three. तो यहां से आपको ए की वैल्यू मिल जाती है that under root of two pi by three, under root of two pi by three into R. This is the relation between side of this cube and sphere. अब इसको हीट किया जाएगा जब टेम्परेचर टी तक, मान लेता हूं कि सराउंडिंग का टेम्परेचर जो है वो टी नॉट के बराबर है, तो इसका रेट ऑफ जो पावर रेडिएशन है, पावर रेडिएशन है आ, या कह सकते हैं कि रेडिएशन के एमिशन का रेट यहाँ पे मैं बता रहा हूं आपको, D Q by D T आपको मिलने वाला है स्टीफन्स बोल्ट्जमैन लॉ के अकॉर्डिंग सिग्मा ई ए, ए कितना है इसका 4 pi R square into T raise to the power 4 minus surrounding के temperature raise to the power 4। ये हमें D Q by D T मिलने वाला है। और D Q by D T को मैं लिख सकता हूं किसके बराबर, D Q by D T is equal to M S D T by D T, M S D T by D T ऐसे भी इसे लिखा जा सकता है, डी टी बाई डी टी, ठीक है। तो आप देखिए बेटा ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है, तो मैं इसको इसके बराबर लिख सकता हूं। तो यहां से आपको मिल जाता है the D T by D T, D T by D T is equal to sigma E A, या इसको फोर पाई आर स्क्वायर लिख सकता हूं। यहाँ आ जाएगा T raise to the power four minus T S raise to the power four और नीचे आ जाएगा आपके पास एम एस। अब यहाँ पे दोनों क्वांटिटीज के लिए, दोनों ऑब्जेक्ट्स के लिए जो है मैं ये इक्वेशन लिख सकता हूँ। तो यहाँ नीचे वाले इस क्यूब के लिए लिखूंगा मैं d T by d T is equals to sigma E into six A square divided by mass of cube, ये मास ऑफ स्फीयर है, into S into T raise to the power four minus T S raise to the power four. अब देखिए दोनों की केसेस में इसका टेम्परेचर इसका टेम्परेचर बराबर है, जो एलिवेटेड टेम्परेचर था, सराउंडिंग सेम सराउंडिंग में रखा है तो टी एस भी सेम रहने वाला है। तो ये वाला जो एक्सप्रेशन है दोनों के लिए सेम रहेगा, सेम मटेरियल के है तो मैं कह सकता हूं ये हीट कैपेसिटी दोनों की सेम रहने वाली है, सिग्मा ई ये सारी चीजें जो हैं सेम रहने वाली हैं। तो मैं यहाँ पे कह सकता हूं कि यहाँ पे जो dt by T है वो इस वाले एक्सप्रेशन पर डिपेंड कर रहा है और इसके लिए जो dt by dt है वो six A square upon M C पर डिपेंड कर रहा है और बाकी चीजें दोनों के लिए सेम होने वाली हैं। तो मैं इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेता हूं, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लेता हूं और दोनों इक्वेशंस को यदि मैं डिवाइड कर दूं तो यहां से आपको मिलेगा d T by d T for sphere divided by d T by d T for the cube, d T by d T for the cube is equal to, is equal to ये वाला जो एक्सप्रेशन है कितना आ जाएगा four pi r square, four pi r square, four pi r square divide by mass, mass को लिख सकता हूं density into volume, because same material से है तो सेम डेंसिटी होने वाली है, तो मिल जाएगा four by three pi r cube, four by three pi r cube. Similarly इसके लिए लिख सकता हूं मैं कितना आ जाएगा आपके पास six A square upon M C, six A square upon M C, M C को लिखा जा सकता है डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। तो भाई यहां से डेंसिटी से डेंसिटी कैंसिल आउट हो गया है, फोर पाई से फोर पाई कैंसिल आउट हो गया है, आर स्क्वायर से आर की एक पावर यहां बची है, ए स्क्वायर से यहां पे एक की एक पावर बची हुई है। तो आपको यहां से मिलेगा three upon r divided by six upon a, ये मिल जाएगा आपको three upon r into a upon six, तीन से गया ये दो बार तो आपको मिल जाएगा ये ए अपॉन टू आर के बराबर। अब यहां से आर की जो वैल्यू है उसे आप पुट कर सकते हैं, आर की वैल्यू हमारे पास है a upon under root of two pi by three, a upon under root of two pi by three. तो यहां से आपको मिल जाएगा the a Upon two R, R की वैल्यू है A upon under root of two pi by three. So A से ए कैंसिल आउट हो गया है और आपको यहाँ से मिल जाएगा two pi divided by four into three का अंडर रूट। दो से चला गया दो बार, तो आपको मिल जाएगा under root of pi by six is to one. This will be the ratio of the rate of cooling of sphere and the cube. तो आंसर आ जाएगा under root of pi by six is to one. ठीक है, यही आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना था। समझ गए सवाल? तो सवाल को अप्रोच करने के लिए यहाँ पे आपको सवाल अच्छे से पढ़ना होगा। और यहाँ पे देखिए क्या लिखा है कि इवैक्यूएटेड स्पेस में उनको कूल किया जाता है। तो हम यहाँ से हीट का जो ट्रांसफर का फिनोमिना है वो समझ सकते हैं कि जब आपके पास हीट का ट्रांसफर बिना किसी मीडियम की जरूरत के हो रहा है, इसका मतलब वो रेडिएशन टाइप का हीट ट्रांसफर है। और रेडिएशन टाइप का हीट ट्रांसफर है तो हम इसमें स्टीफन बोल्ट्जमैन इक्वेशन जो है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। E A sigma T raise to the power four minus T S raise to the power four, ये नेट रेट ऑफ कह सकते हैं कूलिंग है, नेट रेट ऑफ हीटिंग है। इस रेट से जो है इसका हीट का फ्लो हो रहा है यहाँ से।